तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे प्यारे चैनल DDB CAMPUS में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं, तो आज का हमारा टॉपिक है भारत के प्रमुख ऐतिहासिक युद्ध। यानी जो भारत के प्रमुख ऐतिहासिक युद्ध युद्ध हुए थे वो किनके किनके बीच हुए थे और कहाँ हुए थे और उसमें किसकी विजय हुई थी और उसमें किसकी पराजय हुई थी। तो आज हम इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो जो हमारा आज का ये टॉपिक है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर भी करें। तो आइए चलते हैं बिना किसी देरी के अपने टॉपिक पे। तो जो सबसे पहला हमारा है क्वेश्चन, पहला हमारा जो युद्ध है वो कौन सा है, तो हाइडेस्पिस का युद्ध है। क्या दोस्तों, हाइडेस्पिस का युद्ध है वो कब हुआ था दोस्तों, तो 326 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था दोस्तों, तो 326 ईस्वी में हुआ था। और किसके बीच भी हुआ था, तो ये होता सिकंदर और पंजाब के राजा। क्या दोस्तों, सिकंदर और पंजाब के राजा पोरस के बीच में हुआ था, जिसमें विजय किसकी हुई थी दोस्तों, तो जिसमें सिकंदर की विजय हुई थी और जो हमारे पंजाब के राजा पोरस थे उनकी क्या हुई थी, उनकी इसमें पराजय हुई थी। दूसरा हमारा क्या है, तो दूसरा है हमारा कलिंग की लड़ाई। क्या दोस्तों, कलिंग की लड़ाई कब हुआ था, तो 261 ईस्वी पूर्व में हुआ था। ठीक है, किसके किसके बीच हुआ था, तो ये हुआ था सम्राट अशोक ने कलिंग पर आक्रमण किया था। क्या दोस्तों, सम्राट जो अशोक थे वो किस पे आक्रमण किए थे दोस्तों, तो कलिंग पर आक्रमण किए थे, जिसमें जिसमें कि युद्ध के रक्तपात को देकर, क्या दोस्तों, जिसमें युद्ध के रक्तपात यानी बहुत ज्यादा ही खून बह चुका था, उसने युद्ध न करने की कसम खाई। मतलब आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि जो अशोक थे किस युद्ध के उपरांत उन्होंने अपना युद्ध करना छोड़ दिया दोस्तों, तो आप याद रखेंगे कलिंग के युद्ध। कलिंग के युद्ध में उन्होंने इतना ना ज्यादा खून देख लिया, रक्तपात देख लिया कि उन्होंने युद्ध न करने की कसम खा ली। ठीक है, फिर अगला क्या आता है हमारा, अगला आता है हमारा सिंध की लड़ाई। क्या दोस्तों, सिंध की लड़ाई। सिंध की लड़ाई का समय क्या था दोस्तों, तो 712 ईस्वी में। क्या दोस्तों, 712 ईस्वी में सिंध की लड़ाई हुई थी। और किसके किसके बीच में दोस्तों, तो मोहम्मद कासिम, मोहम्मद कासिम और अरबों की सत्ता स्थापित की थी। मतलब सिंध की जो लड़ाई हुई थी उसमें मोहम्मद कासिम ने अरबों की सत्ता स्थापित की थी। क्या दोस्तों, अरबों की सत्ता स्थापित की थी। फिर अगला क्या आता है हमारा, तराइन का प्रथम युद्ध। तो तराइन का जो प्रथम युद्ध कौन से समय में हुआ था, तो ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था। और किसके बीच हुआ था दोस्तों, तो मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ था, जिसमें कि चौहान की विजय हुई थी। यानी पृथ्वीराज चौहान की विजय हुई थी और मोहम्मद जी गोरी जो थे हमारे वो हार चुके थे। कौन से समय में हुआ था दोस्तों, तो ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था। कौन सा युद्ध, तो तराइन का प्रथम युद्ध। अगला क्या आता है हमारा, अगला आता है हमारा तराइन का द्वितीय युद्ध। तो तराइन का द्वितीय युद्ध का समय क्या था दोस्तों, तो ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। क्या दोस्तों, ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। और किसके किसके बीच हुआ था दोस्तों? तो मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ था, जिसमें मोहम्मद गोरी की विजय हुई थी, जिसमें मोहम्मद गोरी की विजय हुई थी और पृथ्वीराज चौहान को बंदी बना करके उनकी आंखें फोड़ करके अपने तहखाने में उसने कैद कर दिया। बहुत लंबी कहानी है, कभी इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। पांचवा क्या आता है हमारा? पांचवा आता है हमारा चंदावर का युद्ध। कब हुआ था दोस्तों? तो ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ था। ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ था। किसके किसके बीच हुआ था दोस्तों? तो मोहम्मद गोरी और कन्नौज के राजा जयचंद को हराया। मतलब मोहम्मद गोरी ने मोहम्मद गोरी और कन्नौज के राजा जयचंद के बीच में हुआ था, जिसमें कि जयचंद की जो है हार हुई थी। अब सवाल उठता है कि जयचंद कौन थे? तो जयचंद जो हमारे ये पृथ्वीराज चौहान थे, तो जयचंद पृथ्वीराज चौहान इनमें संबंध था। तो कैसा संबंध था? तो जो पृथ्वीराज चौहान थे जयचंद की बेटी से शादी कर लिए थे, यानी ससुर और दामाद का नाता था, ठीक है। फिर सातवां क्या आता है हमारा? पानीपत का प्रथम युद्ध। पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था दोस्तों? तो 1526 ईस्वी में हुआ था। किसके बीच में हुआ था? तो मुगल शासक बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था, ठीक है, इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था। फिर अगला क्या आता है हमारा? खानवा का युद्ध। खानवा का युद्ध समय क्या था दोस्तों? तो 1527 ईस्वी में हुआ था, जिसमें कि बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ था, जिसमें कि राणा सांगा की क्या हुई थी? पराजय हुई थी, ठीक है। अगला क्या आता है हमारा? अगला आता है हमारा घाघरा का युद्ध। घाघरा का युद्ध कौन से समय में हुआ था? तो पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। किसके बीच में हुआ था? तो बाबर, बाबर ने महमूद लोदी, यानी बाबर और महमूद लोदी के बीच में हुआ था, जिसमें कि बाबर ने महमूद लोदी के नेतृत्व में अफगानों को हराया था, ठीक है। फिर अगला क्या आता है हमारा? अगला आता है हमारा चौसा का युद्ध। चौसा का युद्ध का समय क्या था दोस्तों? तो पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में हुआ था। किसके किसके बीच? तो शेर शाह सूरी और हुमायूं के बीच में हुआ था, जिसमें कि शेर शाह सूरी ने जो है हुमायूं को हरा दिया था। किसको दोस्तों? तो हुमायूं को हरा दिया था। फिर अगला क्या आता है हमारा? कन्नौज। कन्नौज धबिल ग्राम का युद्ध। कन्नौज धबिल ग्राम का युद्ध कब हुआ था दोस्तों? तो 1540 ईस्वी में हुआ था। किसके किसके बीच हुआ था दोस्तों? तो किसके बीच? तो एक बार फिर से शेर शाह सूरी ने हुमायूं को हराया एवं भारत छोड़ने पर मजबूर कर दिया, यानी शेर शाह सूरी ने हुमायूं को हरा दिया और भारत छोड़ने पर क्या किया? मजबूर भी कर दिया, ठीक है। फिर अगला क्या आता है हमारा? पानीपत का द्वितीय युद्ध। तो पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था दोस्तों? तो पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। किसके बीच दोस्तों? तो अकबर और हेमू के बीच में हुआ था। अकबर और हेमू के बीच में हुआ था। फिर अगला क्या आता है हमारा? तालीकोटा का युद्ध। तालीकोटा का युद्ध का समय क्या था दोस्तों? तो पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। किसके किसके बीच दोस्तों? तो विजयनगर साम्राज्य का अंत होने गया, यानी किसके बीच? इस युद्ध में विजयनगर साम्राज्य का अंत हो गया। फिर आता है हमारा हल्दी घाटी का युद्ध। कौन से समय में हुआ था? पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था, ठीक है। किसके बीच? तो अकबर और राणा प्रताप के बीच। इसमें राणा प्रताप की हार हुई थी और अकबर की हमारी क्या हुई थी दोस्तों? अकबर की हमारी जीत हुई थी।
फिर अगला क्या आता है हमारा प्लासी का युद्ध। समय क्या था हमारा? तो सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था। किसके बीच? तो अंग्रेजों और सिराजुद्दौला के बीच में हुआ था, जिसमें अंग्रेजों की विजय हुई थी और भारत में अंग्रेजी शासन की नींव पड़ी थी। यानी सबसे पहला युद्ध यही हुआ था, प्लासी का युद्ध अंग्रेजी और सिराजुद्दौला के बीच में, ठीक है। फिर अगला क्या आता है हमारा वांडीशा का युद्ध। क्या दोस्तों? वांडीशा का युद्ध समय क्या था हमारा? सत्रह सौ साठ ईस्वी में। किसके बीच? तो अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में हुआ था, जिसमें फ्रांसीसियों की क्या हुई थी? तो हार हुई थी। फिर अगला क्या आता है हमारा पानीपत का तृतीय युद्ध। समय क्या था हमारा? तो सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। किसके बीच में हुआ था दोस्तों? तो अहमद शाह अब्दाली, अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में, जिसमें फ्रांसीसियों की क्या हुई थी दोस्तों? तो हार हुई थी। फिर अगला क्या आता है हमारा बक्सर का युद्ध। समय क्या था दोस्तों? तो सत्रह सौ चौसठ ईस्वी। किसके किसके बीच हुआ था? तो अंग्रेजों और सिराजुद्दौला, मीर कासिम एवं शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना के बीच में, जिसमें अंग्रेजों की क्या हुई थी दोस्तों? तो विजय हुई थी। अगला क्या आता है हमारा प्रथम मैसूर का युद्ध। प्रथम मैसूर का युद्ध समय क्या था दोस्तों? तो सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर ईस्वी में, जिसमें कि हैदर अली और अंग्रेजों के बीच में, जिसमें कि अंग्रेजों की हार हुई थी और हैदर अली की क्या हुई थी दोस्तों? तो हैदर अली की जीत हुई थी। फिर अगला क्या आता है हमारा द्वितीय मैसूर युद्ध। क्या दोस्तों? द्वितीय मैसूर युद्ध समय क्या था दोस्तों? तो सत्रह सौ अस्सी से सत्रह सौ चौरासी। किसके बीच? तो हैदर अली और अंग्रेजों के बीच में, जो कि अर्णित को छूटा था, ठीक है। फिर अगला क्या आता है हमारा तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध। समय क्या था हमारा? तो सत्रह सौ नब्बे ईस्वी था। किसके बीच हुआ था दोस्तों? टीपू सुल्तान और अंग्रेजों के बीच लड़ाई संधि के द्वारा समाप्त हुई थी। फिर अगला क्या आता है हमारा चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध। समय क्या था दोस्तों? तो सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में किसके बीच? तो टीपू सुल्तान और अंग्रेजों के बीच में, जिसमें कि टीपू सुल्तान की टीपू सुल्तान की हार हुई और मैसूर शक्ति का जो है यहीं पर पतन हो जाता है। फिर अगला क्या आता है हमारा चिलियानवाला युद्ध। समय क्या था? तो अठारह सौ उनचास ईस्वी। किसके बीच? तो ईस्ट इंडिया कंपनी और सिखों के बीच में हुआ था, जिसमें कि सिखों की क्या हुई थी दोस्तों? हार हुई थी। अगला क्या आता है? अगला आता है हमारा भारत चीन सीमा युद्ध। भारत चीन सीमा युद्ध कब हुआ था दोस्तों? तो उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में हुआ था और ये पेपर में बार बार पूछे जाने वाला प्रश्न है। भारत चीन सीमा युद्ध किसके बीच? तो चीनी सेना के द्वारा भारत के सीमा क्षेत्रों पर आक्रमण। कुछ दिन तक युद्ध होने के बाद एक पक्षीय युद्ध विराम की घोषणा। भारत को अपनी सीमा के कुछ हिस्सों को छोड़ना पड़ा। भारत ने अपनी कुछ सीमा क्या कर दिया? छोड़ दिया दोस्तों। फिर अगला क्या आता है हमारा भारत पाकिस्तान युद्ध, जिसे भारत पाक युद्ध के भी नाम से जाना जाता है। यह कब हुआ था दोस्तों? तो यह हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में।
किसके किसके बीच? तो भारत और पाकिस्तान के बीच, जिसमें पाकिस्तान की हार हुई थी। भारत पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता हुआ था, जिसमें कि पाकिस्तान की हार भी हुई थी और शिमला समझौता भी हुआ था 1965 में। फिर आता है हमारा भारत पाक युद्ध, समय क्या था दोस्तों? 1971 ईस्वी में। किसके किसके बीच में? तो भारत और पाकिस्तान के बीच में, जिसमें पाकिस्तान की हार हुई थी। फलस्वरूप बांग्लादेश एक स्वतंत्र देश बन गया। हारने के बाद क्या हुआ? बांग्लादेश जो है एक स्वतंत्र देश बन गया। फिर आता है हमारा कारगिल का युद्ध, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ये है प्रश्न। कब हुआ था दोस्तों? तो 1899 ईस्वी में हुआ था। किसके बीच हुआ था? तो पाकिस्तान और, आ, पाकिस्तान और भारत के बीच में हुआ था, जिसमें कि जम्मू कश्मीर के द्रास और कारगिल क्षेत्रों में पाकिस्तानी घुसपैठियों को लेकर हुए युद्ध में पुनः ये युद्ध में पुनः पाकिस्तान को हार का सामना करना पड़ा और भारतीयों को जीत मिली। ये भारत की बहुत ही ऐतिहासिक जीत है पाकिस्तान से। और कारगिल युद्ध के बारे में हमेशा पूछा जाता है कि कारगिल युद्ध कब हुआ था दोस्तों? तो 1999 ईस्वी में हुआ था। तो दोस्तों ये था हमारा भारत के प्रमुख युद्धों का वीडियो। आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। साथ ही अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें। धन्यवाद, मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।